तो हेलो एवरीवन, और ये हम लोग आ चुके हैं अपने प्याज के खेत में। अभी ये खेत तो हुआ नहीं है, मतलब ये इसका छोटा सीड हम लोग लगाते हैं और ये पूरे खेत में ऐसे ही डाल देते हैं। फिर उसके बाद ये अभी बड़ा हुआ है, फिर इसको इसका क्या सीन रहेगा आगे का, तो इसका यही सीन रहता है कि जब ये जब काफ़ी ये मतलब बड़ा हो जाता है, थोड़ा मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं, जब ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तब तो इसमें वो नीचे फल लगने लगेगा। अभी इस, इसके नीचे फल लगेगा नहीं। अभी ये जब थोड़ा मतलब देखेंगे लोग काफ़ी रिष्ट पुष्ट हो चुका है, तो इसके बाद इस, इसको नि, इसको निकाल के फिर मैं बताता हूँ देखिए कैसे। यहाँ पे जैसे मान लीजिए एक छोटा सा अपना प्लॉट है खेत का एक, तो इसमें ऐसे ऐसे हम लोग वो एक कुदार होती है, फिर उससे ऐसे ही बनाते हैं, इसमें ऐसे ही लगाते हैं, फिर इसको हल्का हल्का ऐसे ढक देते हैं, तो फिर ये लग जाता है। इसमें पानी चला देते हैं, पानी चलाने के बाद ये अपनी जगह पे स्टेबल हो जाता है, तब जाके इसमें फिर बड़ा बड़ा ऐसे ही प्याज लगने लगती है, छोटी छोटे से फिर बड़ा हो जाती है। फिर मतलब जितने टाइम तक आप इसको छोड़ते हैं खेत में, या जैसा आपका ये बीज रहता है, जैसा आपका सीड रहता है, उसके हिसाब से वो प्याज उतनी बड़ी रहती है। तो ये अभी एक मीडियम है बड़ी प्याज लाने का, तो ये देख सकते हैं आप लोग। अभी ये इसका छोटा प्लांट है प्याज का, और फिर ये इसको लगाने वगाने के बाद जब काफ़ी टाइम हो जाता है, उसके बाद जाके तब जाके प्याज आपको मिलती है। काफ़ी मतलब परिश्रम रहता है, ऐसे ही थोड़ी हो जाएगा, बहुत मेहनत लगती है इस सब करने में। अभी सोच सोच सकते हैं आप लोग, अभी छोटा से एक प्लॉट में अभी मतलब अभी इसका ये छिड़का हुआ है, इसके सीड का, छोटे छोटे सीड का, फिर ये जाके पानी वानी दिलाया दिला गया है, फिर ये अब काफ़ी बड़ा हुआ है, फिर अभी फिर इसको निकालेंगे खेत से, फिर उसके बाद जाके फिर इसका वही जो मैंने सिस्टम बताया कि फिर इसको ये जो ये जो छोटा सा प्लाट है ये पूरा खाली हो जाता है, फिर उसके बाद इसमें इसको उखाड़ के फिर लगाते हैं, तब जाके ये प्याज के रूप में आता है। तो चलिए फिर चलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, आपको हम दिखाएंगे कुछ और। तब तक के लिए बाय बाय।